बस सिर्फ हंसते रहिए, दुनिया वाले सोचते ही रहेंगे इसको ऐसा कौन सा सुख मिल गया है कि ये बस हंसता ही रह रहा है। तो दुनिया की सोच को समझना बहुत जरूरी है, वो आपके कभी भी भलाई के बारे में नहीं सोच सकती। तो आप भी दुनिया के बारे में सोचना बंद करिए और आपको जो करना है अपने जीवन में पूरे मेहनत के साथ उसके पीछे लग जाओ, ताकि एक समय ऐसा है ना कि लाइफ में आप बहुत सक्सेस पर है और दुनिया आपको देखकर जल रही है। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। उसके पहले बोलूंगा एक बार क्लास के टाइमिंग को आप सभी देख लेना ताकि आपका क्लास जो है वो बिल्कुल भी मिस ना हो, ठीक है। और शाम को छह बजे वही अलजेब्रा का प्रीवियस ईयर 2019 का क्वेश्चन प्लस जितने भी क्लास है static GK, reasoning, GS, current affair, सारा क्लास टाइमिंग पर आपको मिल जाएगा आज, ठीक है। और एक बात, आप किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है हमारे एप्लीकेशन को गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आप वहां पर जाकर दे सकते हैं, ठीक है। और वहां पर अगर तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आपको आने वाले हर एग्जाम के लिए मॉक टेस्ट जो है वो दिया जाएगा। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है 27 और 28 फरवरी का। और पहला प्रश्न है, अनुभवी राजनीतिक व्यक्ति होस्नी मुबारक का 25 फरवरी को इक्यावन इक्यानवे वर्ष की आयु में जो है वो निधन हो गया है, वह कहाँ के राष्ट्रपति थे? तो आपको मैं बता दूं वह इजिप्ट के जो है वो राष्ट्रपति रह चुके हैं, जिसको हिंदी में हम सभी बोलते हैं मिस्र, ठीक है। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है, आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है कि इजिप्ट के कैपिटल क्या है, वहां का मुद्रा करेंसी क्या है और वहां के वर्तमान राष्ट्रपति का नाम क्या है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 2020 में राज्यसभा के लिए द्विवार्षिक चुनाव कब होंगे, यह आपको बताना है। और मैं आपको बता दूं यह चुनाव होने वाला है आपका 26 मार्च को, ऑप्शन नंबर आपका ए। और टोटल 55 सीट के लिए जो है वो चुनाव किए जाएंगे टोटल 17 राज्य में। और आपको मैं एक क्वेश्चन और बता दूं, अभी वर्तमान में भारत में टोटल राज्यसभा में कितने सीट है, तो ये आप सभी को पता है कि भैया जो टोटल सीट है राज्यसभा का वो 245 है।
जिसमें से 12 सीट जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा चुना जाता है। ये आप सभी को क्लियर है। मैंने संविधान वाले क्लास में पूरा ए टू जेड मैंने आपको बताया है और टोटल साढ़े तीन सौ के लगभग PDF दिए हैं, तो आप सभी के पास होगा हर एक क्वेश्चन जो पिछले पांच छह साल में बार बार रिपीट हो रहा है। तो मैं तो यही बोलूंगा, रेलवे एसएससी का एग्जाम आ रहा है तो कम से कम वो सारे PDF आप पढ़ लेना। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा उस PDF का, डाउनलोड का लिंक, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत ने किस राष्ट्र के साथ तीन बिलियन के साथ रक्षा सौदा पर जो है वो डील साइन किया है? और आपको मैं बता दूं, अभी हाल फिलहाल में डोनाल्ड ट्रंप भारत में आए हुए थे और ये साइन किया गया आपका अमेरिका के राष्ट्रपति यानी डोनाल्ड ट्रंप के साथ। और किस चीज के लिए, तो आप बोल सकते हो हेलीकॉप्टर वगैरह के लिए, जिसका नाम है एम एस सिक्सटी रोमियो और अपाची हेलीकॉप्टर, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, यूसुफ अब्दुल रहीम, जिनको, जिनके साथ, जिनके ऊपर ना सात साल का जो है वो बैन लगा दिया गया है क्रिकेट के सारे फॉर्मेट से, यह किस कंट्री से क्रिकेट खेलते थे ये आपको बताना है। नाम क्या है पूरा इनका? यूसुफ अब्दुल रहीम अल बुलसी, ठीक है। और यह जो है आपके ओमान के क्रिकेटर थे। कहाँ के? ओमान के। ऑप्शन नंबर आपका बी। और ओमान का मुद्रा क्या है? तो ओमानियन रियाल। वहां कैपिटल क्या है? तो वो है आपका मस्कैट। और राष्ट्रपति तो हाइथम बिन तारिक अल सैद, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत ने राष्ट्रीय युद्ध स्मारक की पहली वर्षगांठ कब मनाई है? यह आपको बताना है। When did India observe the first anniversary of National War Memorial? और ये मनाया गया है आपका 25 फरवरी को, ऑप्शन नंबर आपका बी। और जो डिफेंस स्टाफ के जो चीफ है कौन है वो? आप सभी को मैंने बताया है जनरल बिपिन रावत। उन्होंने जितने भी हमारे शहीद जवान थे उनको इन्होंने क्या किया है इस बार, इस मौके पर बहुत जन को जो है वो सम्मानित भी किया गया है defence staff chief general Bipin Rawat ji के द्वारा। एग्जाम में पूछेगा आप सभी से कि इंडिया के डिफेंस स्टाफ, स्टाफ जो है उसके पहले चीफ का नाम क्या है, तो वो आपके जनरल बिपिन रावत है, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इसरो कब अपना जियो इमेजिंग सैटेलाइट जिसका नाम क्या है जी I set one launch करने वाला है? और ये लॉन्च किया जाएगा आपका कब? 5 मार्च को, ऑप्शन नंबर आपका सी। इसरो के चीफ कौन है? तो आप सभी को पता है के सिवन जो है भैया इसरो के डायरेक्टर है। और हेडक्वार्टर, तो हेडक्वार्टर आपका कहां पड़ता है? नई दिल्ली में पड़ता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक नई यात्रा सलाहकार में भारत ने भारतीयों को किन तीन देश की यात्रा करने से बचने की सलाह दी है? क्यों सलाह ऐसा दिया गया है भैया? तो पहले चाइना वगैरह पर तो बैन लगा ही दिया गया है, उसकी तो बात छोड़ो, लेकिन अब भी फिलहाल में बोला गया है कि इटली, ईरान और रिपब्लिक ऑफ कोरिया, ये तीन देश में जो है यहां पर यात्रा करने से बचने की सलाह दी गई है। क्यों? क्योंकि यहां पर आप सभी को पता है अभी जो बहुत तेजी से बीमारी फैल रही है, वायरस फैल रहा है, उसका नाम क्या है? कोरोना वायरस। और आपको मैं बता दूं, चाइना जापान के बाद ईरान जो है वो जहां पर लोग सबसे ज्यादा प्रभावित है, आठ लोगों की मृत्यु हो गई है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत के साथ साथ इंद्रधनुष व्यायाम 2020 यानी इंद्रधनुष एक्सरसाइज 2020 में किस राष्ट्र ने भाग लिया है? और ये लिया गया है आपका ब्रिटेन के द्वारा, ऑप्शन नंबर आपका सी। ब्रिटेन बोलो, इंग्लैंड बोलो या फिर यूके बोलो, एक ही बात है। और आपका वहां के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? Boris Johnson, capital London, और मुद्रा क्या है? तो वो है आपका पाउंड स्टर्लिंग। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसे फ्रांस में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? Who among the following has been appointed as the next brand ambassador to France from India? और उनका नाम क्या है? जावेद अशरफ, ऑप्शन नंबर आपका सी। और एक बात, फ्रांस का कैपिटल पेरिस, करेंसी यूरो या फिर सीएफपी फ्रैंक भी इस्तेमाल किया जाता है फ्रांस में। और फ्रांस के राष्ट्रपति कौन है? इमानुअल मैक्रोन। तो फ्रांस के फ्रांस के लिए अगला राजदूत कौन होगा भारत की तरफ से? तो जावेद अशरफ। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने हुरन ग्लोबल रिच लिस्ट 2020 में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? यानी हुरन ग्लोबल जो एजेंसी है जिसके अकॉर्डिंग सबसे अमीर व्यक्ति का खिताब बोल सकते हो, टैग बोल सकते हो, वो किसे दिया गया है? तो वो दिया गया है आपका अमेजन के मालिक जेफ बेजोस को, ऑप्शन नंबर आपका ए। और इंडिया की तरफ से एकमात्र मुकेश अंबानी जिनका नंबर है आपका नौवें नंबर पर। पूरे दुनिया भर में सबसे अमीर व्यक्ति की सूची में मुकेश अंबानी का जो रैंक है वो कितना है? नौ है। टॉप पर कौन है? जेफ बेजोस, अमेजन के मालिक। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किसे पांच बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन ने हाल ही में बत्तीस साल की उम्र में जो है वो टेनिस से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो बहुत खूबसूरत Maria Sharapova, option number D, इन्होंने जो है वो टेनिस को अलविदा कर दिया है। और एक बात एग्जाम में कम से कम आपसे कभी कभार ये पूछ देगा कि मारिया शारापोवा किस देश के लिए खेलती थी टेनिस, तो आप क्या बोलेंगे? रूस, यानी इंग्लिश में क्या बोलेंगे आप सभी? रसिया। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को आंध्र प्रदेश भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन का ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है? तो ये बनाया गया है आपका पीवी सिंधु, ऑप्शन नंबर आपका बी। और कैपिटल क्या है आंध्र प्रदेश का? तो हैदराबाद। क्या राज्यपाल वहां कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। और मुख्यमंत्री तो वाई एस जगन मोहन रेड्डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी समिट जिसका नाम क्या दिया गया है, राइज 2020 जो है, इसका आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपका नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश के डॉक्टर ने मस्तिष्क धमनी विस्फार के इलाज के लिए सर्जरी करने के लिए एक रोबोट का इस्तेमाल किया गया है? कहां के डॉक्टर के द्वारा? तो यह इस्तेमाल किया गया है आपका ऑप्शन नंबर सी, कनाडा के डॉक्टर के द्वारा। ठीक है, और एक बात, कनाडा के सीएम कौन है? तो आप सभी को पता है कनाडा के पीएम कौन है? जस्टिन ट्रूडो। और करेंसी तो कनाडियन डॉलर। और कैपिटल क्या है वहां का? तो वो है आपका ओटावा। ठीक है, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 27 और 28 फरवरी का। आज थोड़ा सा क्लास लंबा हुआ क्योंकि दो दिन का जो है वो कवर करना था। क्लास एंड करने से पहले बोलूंगा क्लास के टाइमिंग को नोट कर लेना। अभी तक आपका स्टैटिक जीके का दो पार्ट हुआ है, ठीक है, आज आपको तीसरा पार्ट मिलने वाला है। और हाँ, रीजनिंग के टॉप 200 क्वेश्चन का दो क्लास हुआ है, तो बाकी थर्ड क्लास आपको आज रात को 10 बजे जो है वो मिलने वाला है। बाकी क्लास आप सभी को पता ही है, कहने का मतलब है आज से आपका जो क्लास है वो रेगुलर रहेगा दो दिन के बाद। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।